Hello guys, welcome to all of you on my YouTube channel Tiresias' Vision. हम पढ़ रहे हैं A Glossary of Literary Terms by M H Abrams and Geoffrey Galt Hougham. Last class में मैंने आपको पढ़ाया है बी अल्फाबेट से स्टार्ट होता हुआ पहला टर्म जिसको हम बैलेड के नाम से जानते हैं, और मैंने आपको बताया कि किस तरीके से ये जो बैलेड है वो एक फॉक लिटरेचर का टाइप था और ये इसका ट्रांसमिशन एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ओरल तरीके से होता है। और क्या है इसकी खासियत कि ये पॉपुलर है किनके बीच में, या तो जो कंप्लीटली इलिटरेट लोग हैं या पार्शियली इलिटरेट लोग हैं उनके बीच में। आइए आज इसी सीरीज में आगे बढ़ते हुए हम चलते हैं अपने अगले टर्म की ओर जिसका नाम है बैरोक। समझ रहे हैं क्या है पहला नाम? बैरोक। और इसको देखिए, baroque is a term. Baroque क्या है? एक ऐसा टर्म है अप्लाइड बाई, ठीक है, जिसको अप्लाई किया गया यानी जो है लागू किया गया, माना गया किसके द्वारा? बाई आर्ट हिस्टोरियंस। याद रखिएगा किसके द्वारा? आर्ट हिस्टोरियंस के द्वारा, आर्ट हिस्टोरियंस के द्वारा, ठीक है। एट फर्स्ट डेरोगेटरी, लेकिन पहले कैसे? डेरोगेटरीली, ठीक है। डेरोगेटोरियली का मतलब क्या है? मतलब निंदात्मक रूप से आप कह सकते हैं, यानी एक स्पेशल टर्म में नहीं बल्कि कैसे एक तरीके से कह दीजिए निंदात्मक तरीके से इसको इस्तेमाल किया गया। बट now merely descriptively, लेकिन अब इसका जो मतलब है वो किसके लिए इस्तेमाल किया गया? वर्णनात्मक चीजों के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। पहले क्या था? डेरोगेटोरियली इसको इस्तेमाल किया गया, लेकिन अब डिस्क्रिप्टिवली। टू स्टाइल, स्पेशली किसके लिए? टू अ स्टाइल, एक ऐसी स्टाइल जो कहां पर पॉपुलर है? ऑफ आर्किटेक्चर, किसके लिए? आर्किटेक्चर के लिए, स्कल्पचर के लिए, समझ रहे हैं किसके लिए? स्कल्पचर के लिए, एंड पेंटिंग, और किसके लिए? पेंटिंग के लिए, ठीक है, sculpture and painting that developed in Italy at the beginning of the 17th century and then spread to Germany and other countries in Europe. याद रखिए, ठीक है, कैसा स्टाइल? आर्किटेक्चर का है। उसके बाद स्कल्पचर क्या होता है? मूर्तिकला। स्कल्पचर क्या है आपका? ये है मूर्तिकला, इसमें इस्तेमाल किया गया। एंड पेंटिंग, जानते हैं आप पेंटिंग, चित्रकला जो होती है उसके लिए। That developed, जो विकसित हुई, क्या होता है? विकसित हुई कहां पर? सबसे पहले इटली में। याद रखिए कहां पर? इटली में। ये आपके कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन हो सकता है कि सबसे पहले कहां पर डेवलप होता है, तो ये कहां पर होता है? इटली में। और कब? At the beginning of the seventeenth century, समझ रहे हैं, सत्रहवीं शताब्दी के शुरुआत में। और कहां पर? Then spread to Germany, इसके बाद कहां पर गया है? जर्मनी में। And other countries in Europe, और उसके बाद दूसरी कंट्रीज यूरोप में। The style, ये जो स्टाइल है, employs the classical form of the Renaissance. याद रखिएगा कि जो रेनेसेंस का क्लासिकल फॉर्म है, ठीक है, उसको ये क्या करती है? इस्तेमाल करती है। बट ब्रेक्स देम अप, ठीक है, but breaks them up and intermingles them to achieve elaborate, grandiose, energetic and highly dramatic effects. लेकिन क्या होता है कि ये एम्प्लॉय करती है रेनेसेंस की स्टाइल को, लेकिन ब्रेक्स देम अप, लेकिन उसको तोड़ देती है। कैसे? और मिल जाती है जाकर के। इंटरमिंगल का मतलब क्या होता है? मिल जाना, मिक्सअप हो जाना, किस में टू अचीव, ठीक है, प्राप्त करने के लिए इलेबोरेट, ठीक है, ग्रैंडियोज, ग्रैंडियोज का मतलब क्या है, जब किसी बढ़ा चढ़ा के बात करते हैं, ठीक है, एनर्जेटिक, ऊर्जावान एंड हाईली ड्रामेटिक इफेक्ट्स, यानी बहुत ही बेहतरीन ड्रामेटिक इफेक्ट्स को पाने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। समझ रहे हैं। Major examples of baroque art, जो बड़े एग्जाम्पल हैं बैरोक आर्ट के, वो कहां पर हैं? Are the sculpture of Bernini, ठीक है, क्या है? Sculpture of Bernini and the architecture of Saint Peter's Cathedral in Rome. और रोम में जो सेंट पीटर का कैथेड्रल है वो बैरक डिजाइन के अंतर्गत ही आता है। ये तो बात हुई किसकी, स्पेशली आर्किटेक्चर की, स्कल्पचर की और पेंटिंग की। तो हम देखते हैं क्या है, the term has been adopted with reference to literature, ठीक है, अगर आप बात करें साहित्य के रेफरेंस में इसकी, तो क्या है, विद वेरी डाइवर्स एप्लीकेशंस, तो इसके क्या है, बहुत ही डाइवर्स, ठीक है, एप्लीकेशंस हैं, ठीक है, विद अ डाइवर्स। और अगर आपके पास नया एडिशन है तो वहां पर क्या होगा, वैरायटी ऑफ एप्लीकेशन। तो एक ही बात हुई, चाहे वैरायटी ऑफ एप्लीकेशंस की बात की चाहे डाइवर्स की बात की, एक ही बात है। It may signify, तो ये सिग्निफाई कर सकता है any elaborately formal and magniloquent. Magniloquent का मतलब क्या होता है, ठीक है, एक तो मैग्नीफाइड, दो वर्ड हैं, पोर्टमेंटू वर्ड है ये, ठीक है, मैग्नीफाइड। दूसरा क्या है, इलोक्वेंस, दूसरा क्या है आपका, इलोक्वेंस, समझ रहे हैं। फॉर्मल एंड मैग्नीलिक्वेंट स्टाइल, यानी कि फॉर्मल का मतलब औपचारिक, और जब आप जानते हैं कि जब औपचारिक बातें कोई होती हैं तो आदमी क्या करता है, बहुत ही स्टाइलिश वर्ड्स का इस्तेमाल करता है, जिसमें हल्के फुल्के वर्ड नहीं आते हैं। तो elaborately formal and magniloquent style in verse और प्रोज, चाहे वो वर्स में हो यानी पोएम में हो या प्रोज में हो। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के तौर पर सम वर्स पैसेजेस, ठीक है, कुछ पोएम के passages in Milton's Paradise Lost, Milton की पैराडाइज लॉस्ट में जो कब आती है सोलह सौ सड़सठ में, and Thomas de Quincey's, Thomas de Quincey's prose description of his dreams in Confessions of an English Opium Eater, बहुत फेमस वर्क है उनका, ठीक है। और कहां पर, इस वर्क में उनके जो प्रोज डिस्क्रिप्शंस हैं किसके, उनके सपनों के, वो भी किसमें है, इस, ठीक है, बैरक वाली स्टाइल में लिखे गए हैं। देखिए है बोथ बीन कॉल्ड बैरक, इन दोनों को, ठीक है, बैरक कहा गया है, यहां पर भी और यहां पर भी। ओकेजनली, ये कभी कभार कह रहा है, देखिए, though oftener on the continent than in England, समझ रहे हैं, oftener on the continent than in England, समझ रहे हैं, कह रहे हैं कॉन्टिनेंट मतलब कि किसी दूसरे महाद्वीप पे, समझ रहे हैं, दूसरे महाद्वीप पे इंग्लैंड को छोड़ करके क्या है, it serves as period term for post Renaissance literature, ठीक है, ये क्या करता है, सर्व करता है एक अवधि की तरीके से, क्या है, एक अवधि की तरीके से फॉर पोस्ट रेनेसेंस लिटरेचर, ठीक है, इन the seventeen century, सत्रहवीं शताब्दी में पोस्ट रेनेसेंस लिटरेचर को लेकर के। मोर फ्रिक्वेंटली, ठीक है, क्या है, it is applied.
और फ्रिक्वेंटली क्या किया, it is applied specifically to the elaborate verse and extravagant conceits. Conceit क्या होता है आपको पता है, वेरी टू डिसिमिलर ऑब्जेक्ट्स का जो कंपैरिजन होता है उसे हम क्या बोलते हैं, कंसीट। कंसीट में हम दो बहुत ज्यादा असमान शब्दों का कंपैरिजन करते हैं। समझ रहे, एक्स्ट्रावेजेंट मतलब क्या है कि अत्यधिक, ठीक है, बेमतलब की जब क्या होती है कंसीट्स आती हैं। और the late sixteenth and early seventeenth century, यानी कब, लगभग 1580 के बाद कह लीजिए, या अर्ली सेवनटीन्थ का मतलब क्या है 1610, 20 या 30, इसके आसपास जो सेंचुरी के हैं पोएट्स कौन से हैं देख लीजिए, Giambattista Marino in Italy, Giambattista Marino in Italy में, और Luis de Gongora in Spain. समझ रहे हैं, इन लोगों ने भी इसको इस्तेमाल किया। इन इंग्लिश लिटरेचर, अगर बात करिए इंग्लिश लिटरेचर की, तो the metaphysical poems of John Donne, metaphysical जो पोएम्स हैं जॉन डन की आर समटाइम्स डिस्क्राइब्ड एज बैरोक, उनको कभी कभार क्या किया गया, बैरोक की तरीके से डिस्क्राइब किया गया। But the term is more often and more appropriately applied to the elaborate style, fantastic conceits and extreme religious emotionalism of the poet Richard Crashaw. लेकिन इस टर्म को क्या किया गया, ठीक है, मोर अप्रोप्रिएटली यानी और अत्यधिक अच्छी तरीके से applied to the elaborate style, ठीक है, fantastic conceits and extreme religious यानी अत्यधिक धार्मिक जब क्या किया, भावनाओं का इस्तेमाल करने के लिए रिचर्ड क्रेसा ने इस्तेमाल किया। और आपको बताना है रिचर्ड क्रेसा जो पोएट हैं उनको किस पोएट्री के अंतर्गत रखा जाता है, याद रखिएगा और मुझे बताइएगा, इस सवाल का जवाब आप देंगे, ठीक है। अंडर मेटाफिजिकल कंसीट के अंदर आप देख सकते हैं अंतर्गत इसे। Refer to the, refer to Rene Wellek, ठीक है, रेने वेलेक का भी है the concept of baroque in literary scholarship, ठीक है, in concept of criticism the term. अब ये इंपॉर्टेंट चीज है, यहां से लेकर के यहां तक आपका पूरा क्या इंपॉर्टेंट है। देखिए the term baroque यहां पर आकर के बता रहे हैं is derived from the Spanish and Portuguese name, ठीक है, फॉर अ पर्ल, ठीक है, एक ऐसे मोती के लिए जो क्या है that is rough, खुरदरा है और कैसा, इरेगुलर इन शेप, ठीक है, अनियमित है किसमें, शेप में यानी कि आकार में। यानी ये जो टर्म है बैरक, स्पेशली क्या होता है, ये स्पेनिश और पोर्चुगीज भाषा से इसको लिया गया है, स्पेनिश या पोर्चुगीज भाषा से इसको याद रखेगा, ठीक है, वहां से इसको लाया जाता है, ठीक है, जिसका नाम क्या है बैरक का, पर्ल, एक ऐसा मोती जो क्या है, ठीक है, मोती तो चमकने ही वाला होता है, जिस तरीके से हम जो लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं वो भी बड़ी क्या होती है, अट्रैक्टिव होती है। अब अगला जो टर्म है देखिए वो है बैथोस एंड एंटीक्लाइमैक्स, ठीक है, बैथोस और एंटीक्लाइमैक्स क्या है देखिए, बैथोस इज ग्रीक।
बैथॉस क्या है? ठीक है, bathos is Greek for, sorry, bathos is Greek for depth. Bathos क्या है? ग्रीक भाषा का शब्द है, याद रखिएगा कहाँ का है, ग्रीक भाषा का शब्द है, जिसका मतलब क्या होता है? डेप्थ। ठीक है, डेप्थ का मतलब क्या है? गहराई। याद रखिएगा क्या है जहां पर, ठीक है, गहराई है। एंड it has been, और ये रहा है कैसा, एन अन इनडिस्पेंसेबल टर्म। क्या है? एक ऐसा इनडिस्पेंसेबल टर्म रहा है। इनडिस्पेंसेबल का मतलब क्या है? इसेंशियल, एक आवश्यक टर्म रहा है टू क्रिटिक्स, क्रिटिक्स का सिंस अलेक्जेंडर पोप, किसके टाइम से? अलेक्जेंडर पोप के टाइम से। पैरोडीइंग, जब उन्होंने क्या किया, पैरोडी की the Greek Longinus famous essay on the Sublime. ठीक है, लॉन्जाइनस का फेमस एसे कौन सा है? ऑन the Sublime. उसकी जब पैरोडी की, पैरोडी का मतलब क्या होता है? नकल करना, तो कैसे? मजाक उड़ाने के लिए। पैरोडी उस समय एक बहुत फेमस जानरा उभर करके आया था, that is loftiness. ठीक है, इसका मतलब क्या है? Loftiness. Wrote in 77 on an essay, इन्होंने क्या किया 1727 में अलेक्जेंडर पोप ने, ठीक है, अलेक्जेंडर पोप ने क्या किया, एक एसे को लिखा जिसका नाम क्या था, on bathos of the art of sinking in poetry. Sink का मतलब भी क्या होता है? डूबना। ठीक है, विथ मॉक सॉलेमनिटी, मॉक मतलब मजाकिया, सॉलेमनिटी में Pope assures his readers, Pope क्या करते हैं, अपने पाठकों को निश्चिंत करते हैं, that he undertakes, ठीक है, कि वो क्या कर रहे हैं, ही अंडरटेक्स मतलब ही अटेम्प्ट्स, उनका क्या है प्रयास ये है टू लीड देम, कि वो अपने, ठीक है, लीड मतलब क्या, रीड, सॉरी यहाँ पे देम किसके लिए, रीडर्स के लिए, कि वो अपने लीडर्स को, सॉरी रीडर्स को वहां ले जाएंगे as it were by the hand, ठीक है, जैसे क्या हो, हाथ से ले जा रहे हो, कहां पर, the gentle down hill way to bathos, ठीक है, ये जो जेंटल डाउन डाउन हिल है किसकी, बैथॉस की, वहां पर the bottom नीचे, the end, and the central point, the non plus ultra, समझ रहे हैं, the non plus ultra, non plus ultra का मतलब क्या होता है, ठीक है, ये है एक्मी, नॉन प्लस अल्ट्रा का मतलब क्या है, एपेक्स, ठीक है, एपेक्स मतलब ऊंचाई पर, of true modern poesy, modern poesy का मतलब पोएजी का मतलब क्या है, पोएट्री, तो वहां पर बाकी देखिए the word, ये जो शब्द है, since has been used for an unintentional descent, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, समझ रहे हैं, बैथॉस जो वर्ड है, समझ रहे हैं वो क्या है, एक अनइंटेंशनल डिसेंट है, यानी ऑथर चाहता नहीं है, उसका इरादा नहीं है, लेकिन वहां पर डिसेंट आ जाता है। डिसेंट का मतलब क्या है, गिराव, ठीक है। इन लिटरेचर साहित्य में when straining to be pathetic, समझ रहे हैं, स्ट्रेनिंग टू बी पैथेटिक और पैशनेट और एलिवेटेड। स्ट्रेनिंग का मतलब जब आप अत्यधिक प्रयास कर रहे हैं, खूब सारा प्रयास कर रहे हैं किसके लिए? टू बी पैथेटिक, कि आप गंभीर हो जाएं, पैशनेट हो जाएं, या एलिवेटेड, आप बढ़ा चढ़ा करके बातें करें उसको लेकर के। बाकी देखिए the writer overshoots the mark, समझ रहे हैं? ओवरशूट का मतलब क्या होता है? सीमा से परे, सीमा से परे। राइटर क्या करता है? इस मार्क से परे जाता है and drops into the trivial, और क्या होता है? गिर जाता है। कहां पर? ट्रिवियल का मतलब तुच्छ में या और the ridiculous. Situation कैसी हो जाती है? हास्यास्पद हो जाती है। अमंग his examples, अपने उदाहरणों में पोप साइट्स, पोप साइट करते हैं क्या? The modest request of two absent lovers, समझ रहे हैं? The modest request of two, ठीक है, अब्सेंट लवर्स, यानी ये दो अब्सेंट लवर्स हैं, उनकी एक मॉडेस्ट विनम्र क्या है? विनती है। देखिए इन अ कंटेम्प्रेरी पोएम, देखिए you God's, क्या कह रहे हैं? You gods annihilate but space and time, समझ रहे हैं? Annihilate but space and time, यानी आप सब कुछ डिस्ट्रॉय कर दो। आप सोचिए कितना ऊंचाई पर लेके जा रहे हैं पहले, ठीक है, annihilate but space and time, O God, ये क्या सब कुछ बर्बाद कर दो सिवाय किसके? स्पेस और समय को छोड़ करके, ठीक है। And make two lovers happy. अब देखिए तुरंत क्या हुआ? डिसेंट फॉल हुआ। एक बार की चीजें क्या हुई, पहले चढ़ा करके सीधा उतार दिया कि मतलब पूरी दुनिया को जो है खत्म कर दिया स्पेस और टाइम को छोड़ करके, और क्या करिए, दो लवर्स को हैप्पी बनाइए। क्या हुआ? एक ये अनइंटेंशनल डिसेंट है, बैथॉस का एग्जाम्पल है। इसका एग्जाम्पल है बैथॉस का, आप देखिए, ठीक है। तो बाकी देखिए the slogan, ये नारा है, कौन सा नारा है? देखिए फॉर गॉड, ईश्वर के लिए, फॉर कंट्री, देश के लिए, एंड फॉर याले। क्या याले क्या है? याले एक यूनिवर्सिटी का नाम है। कौन सा क्रिटिक है जो फेमस है और वो याले यूनिवर्सिटी से जुड़ा हुआ है? आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में इसका जवाब। क्या है ये सेंटेंस? बैथेटिक है, बैथेटिक है because it moves to intended climax. समझ रहे हैं क्या है ये? क्या है? इंटेंडेड क्लाइमैक्स की ओर जा रहा है सेंटेंस, क्लाइमैक्स की ओर जा रहा है, यानी जहां पर इसको, यानी शुरू में हमने क्या किया, ठीक है, गॉड की बात की, फिर कंट्री की बात की, फिर हम याले की बात कर रहे हैं। That is an ascending sequence of importance. Climax का मतलब क्या होता है? असेंडिंग सीक्वेंस ऑफ इंपॉर्टेंस, ठीक है, क्या है असेंडिंग मतलब क्या हो जाएगा आपका, ठीक है, सीक्वेंस ऑफ इंपॉर्टेंस। पहले ये इंपॉर्टेंट था, फिर ये इंपॉर्टेंट है, फिर ये इंपॉर्टेंट है, इस तरीके से। In its rhetorical order, rhetorical का मतलब क्या है? परसुएशन की लैंग्वेज। अगर आप कहीं किसी यूनिवर्सिटी में खड़े होकर के स्पीच दे रहे हैं, आप कुछ लिख भी रहे हैं, तो आप बात करते हैं सबसे पहले मैं ईश्वर को याद करना चाहता हूं, फिर अपने देश को जिसने मुझे जो है ये आ, मौका दिया, उसके बाद फिर मैं बात करता हूं किसकी, अपने उस कॉलेज की, ठीक है, और इस यूनिवर्सिटी की जिसने मुझे ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की। लेकिन क्या है, बट टू अनइंटेंडेड डिसेंट, लेकिन ये गैर इरादतन ठीक है, जो डिसेंट है यानी जो क्या है, फॉल है, इन इट्स रेफरेंस, इस रेफरेंस में at least for someone who is not a Yale student, ठीक है, यानी यहाँ पर ये जो नारा है, स्लोगन है, ये क्लाइमेक्स की ओर जा रहा है, समझ रहे हैं, असेंडिंग सीक्वेंस ऑफ इंपॉर्टेंस, यानी क्या चीजें घट रही हैं, लेकिन बता रहा है, लेकिन बट टू अनइंटेंडेड डिसेंट भी है, लेकिन यहाँ पे क्या है, गैर इरादतन डिसेंट भी हो रहा है, क्योंकि आप पहले गॉड की बात कर रहे हैं, फिर कंट्री की बात कर रहे हैं, फिर याले की बात कर रहे हैं। मैंने आप पहले बात करते हैं याले, फिर कंट्री, फिर गॉड का होता है, तभी क्या होता है, ये चीजें चढ़ती हुई जाती है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, आप गिरा रहे हैं। ये क्या है, अनइंटेंडेड डिसेंट है इन इट्स रेफरेंस, क्यों, एटलीस्ट फॉर समवन, कम से कम उसके लिए तो जरूर है, who is not a Yale student, जो क्या है, याले यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट नहीं है, उसके तो आप गलत कर रहे हैं ना, उसके लिए तो फिर भाई आप याले को रखिए, फिर कंट्री, फिर गॉड आएगा सबसे बड़ा जो है, ठीक है। इवन मेजर पोएट्स, यहाँ तक कि जो बड़े पोएट्स हैं, समटाइम्स कभी कभार fall unwittingly into the same rhetorical figure, वो भी क्या होते हैं, इसी तरीके से परसुएशन के चक्कर में, ठीक है, समझाने के चक्कर में, अपनी बातें रखने के चक्कर में फॉल कर जाते हैं, गिर जाते हैं। In the early version of the prelude, prelude के पहले संस्करण में, ठीक है, कौन सा है, 1805 में जो आई बुक बीट राइटर्स टू, ठीक है, विलियम वर्ड्सवर्थ, विलियम वर्ड्सवर्थ ने after recounting at length the tale of the star crossed lovers, star crossed lovers का मतलब क्या होता है, ऐसे प्रेमी जो किसी के कारण, ठीक है, किसी कारणवश, किसी भी कारण से हो सकता है, किसी कारणवश, ठीक है, मिलन जिनका ना हो, ठीक है, मिलन जिनका क्या हो, ना हो, वो क्या होते हैं, स्टार क्रॉस्ड लवर्स होते हैं। तो बता रहे हैं आफ्टर रिकाउंटिंग एट लेंथ, यानी काफी सारी जो है बातें बता करके, किसकी, स्टार क्रॉस्ड लवर्स की, ठीक है, ऐसे प्रेमी को, ठीक है, जिनका नाम क्या है, वाड्राकोर और जूलिया, ये क्या है, वाड्राकोर और जूलिया, वाड्राकोर लड़के का नाम है, जूलिया लड़की का नाम है। Tells how Julia died, William Wordsworth बताते हैं वर्ड्सवर्थ कि कैसे जूलिया मर गई, लीविंग वाड्राकोर, वाड्राकोर के पास छोड़ करके, to raise their infant son, कि वो क्या करेंगे, अपने नवजात शिशु को क्या करेगा, रेज करेगा, उनका पालन पोषण करेगा, ठीक है। कैसे बता देखिए, it consoled him here, him, him कौन यहाँ पे, वाड्राकोर की बात हो रही है कि उसको उसने कंसोल किया, अटेंड अपॉन द ऑर्फन, ठीक है, अटेंड अपॉन द ऑर्फन क्या, बच्चा उसके जो है, ठीक है, एक माँ मरने वाली है तो क्या है, वो ऑर्फन ही हो गया। तो attend upon the orphan and perform the office of a nurse, nurse मतलब एक आया की तरीके से काम करेगा वो पिता उसका, टू हिज यंग चाइल्ड, अपने बेटे का, which after a short time, जो कि क्या करेगा, अब देखिए यहाँ पर खूब एलिवेटेड बात हो गई, इन तीनों लाइनों में क्या हुआ है, ऑथर ने बहुत बढ़ा चढ़ा करके बताया कि तुम क्या करोगे, वो जो लड़की है उसको समझा रही है कि अब मैं जा रही हूँ, अब मैं मर गई हूँ, मरने वाली हूँ, तुम क्या करोगे, इस बच्चे का एक नर्स की तरीके से ख्याल रखोगे, एक आया की तरीके से उसके पास लगे रहोगे, अब तुम ही उसके माता और पिता दोनों हो। क्या, which after a short time by some mistake, ठीक है, विच आफ्टर शॉर्ट टाइम, जो क्या हुआ, छोटे कुछ थोड़े से समय में, टाइम बाय सम मिस्टेक, किसी गलती से, और discretion of the father, discretion का मतलब क्या है, अविवेक, गलती के कारण क्या हुआ, the father पिता के, ठीक है, डाइड मतलब मर गया। यहाँ तक तो बातें खूब हो रही थी कि यहाँ पर तक समझाया गया उसको, लेकिन फिर क्या बता रहे हैं कि इसकी गलती से या इसकी वजह से वो बच्चा क्या हो जाता है, डेथ हो जाता है, उसकी डेथ हो जाती है, डेथ हो जाती है। तो क्या हुआ, देखिए ये एक एग्जाम्पल हुआ किसका, बैथॉस का, या ठीक है, इस तरीके से आप देख रहे हैं डिसेंट हो रहा है। The stuffed owl, an anthology of bad verse edited by D B Wyndham Lewis and Charles Lee, ठीक है, is a rich mine of unintended bathos, ठीक है, माइन का मतलब खजाना आप मान लीजिए कि क्या एक बड़ा खजाना है किसका, अनइंटेंडेड बैथॉस का। आगे बढ़ते हैं, एक दूसरा टर्म है देख लीजिए, उसी से ही जुड़ा हुआ है, एंटी क्लाइमैक्स। बैथॉस और एंटी क्लाइमैक्स दो चीजें हैं। बैथॉस में भी चीजें क्या होती हैं, नीचे की ओर जाती हैं, और यहाँ पर भी क्या होता है, एंटी क्लाइमैक्स में भी कुछ ऐसा ही होता है। फर्क क्या होता है हम समझेंगे दोनों में। समटाइम यूज्ड एंड इक्विवेलेंट, कभी कभी इसको इस्तेमाल किया जाता है कैसे कि ये क्या है, बराबर है ऑफ बैथॉस, बैथॉस के, but in more useful application, समझ रहे हैं, but in a more useful application. लेकिन कैसे, अगर आप बात करें, ठीक है, अत्यधिक, ठीक है, यूजफुल एप्लीकेशन में, तो एंटी क्लाइमैक्स क्या है, is non derogatory, समझ रहे हैं, एंटी क्लाइमैक्स क्या है, ये नॉन डेरोगेटरी है। कैसा है, नॉन डेरोगेटरी। और आपको शुरू में मैंने बताया था कि बैथॉस जो है वो क्या है, वो डेरोगेटरी है। क्या है, वो डेरोगेटरी है, ठीक है। देखिए, and denotes a writer's deliberate drop, ये क्या होता है, ये डेलिबरेट होता है, यानी ये इंटेंडेड होता है, ये इरादे की वजह से होता है, ये ऐसा होता है, ये अनइंटेंशनल होता है, ये ठीक है, इसमें इरादा नहीं होता, ये इंटेंशनल होता है। Deliberate drop from the serious, गंभीर मुद्दों की बातें करता रहेगा राइटर और जानबूझ करके नीचे आ जाएगा। And elevated to the trivial and lowly, बड़ी बड़ी बातें करते करते छोटी बातें करने लगते हैं। इन ऑर्डर टू अचीव, ताकि अचीव कर सके क्या, कॉमिक और सटायरिक इफेक्ट, एक कॉमिक या सटायरिक इफेक्ट। दस इस तरीके से थॉमस ग्रे जो हैं कहां पर, अब in his mock heroic, mock heroic poem क्या है, वो एपिक की एक ठीक है, पैरोडी मान लीजिए। The Thomas Gray in his mock heroic ode on the death of a favourite cat, 1748 में the cat had drowned, बिल्ली क्या हुई, डूब गई, when she tried to catch a gold fish, जब वो एक सुनहरी मछली को पकड़ने की कोशिश कर रही। ग्रेवली का मतलब सीरियसली, इन्होंने क्या किया, बड़ी गंभीरता से इंसर्ट दिस मोरल ऑब्जर्वेशन, उन्होंने डाला क्या, इस नैतिक ऑब्जर्वेशंस को। ठीक है, क्या है वो ऑब्जर्वेशन, देखिए, what female heart can gold despise, ठीक है, कौन ऐसी महिला है जो क्या कर सकती है, सोने से नफरत कर सकती है। ठीक है, सोना मतलब गोल्डन से, गोल्ड से नफरत कर सकती है। डिस्पाइस मीन्स क्या होता है, नफरत करना। What cats averse to fish, कौन ऐसी बिल्ली है जो क्या कर सकती है, मछली खाने से, ठीक है, मना कर सकती है, उसे बुरा लग सकता है। ठीक है, यहाँ पे क्या किया, ऊँची बातें करके फिर तुरंत नीचे आ गए। ये है एंटी क्लाइमेक्स का कमाल। ठीक है, जानबूझ करके, नॉन डेरोगेटरी है, इंटेंशनल है। और देखिए and in Don Juan, Don Juan जानते हैं किसकी है, बायरन की है poem. Byron uses anti climax, anti climax का इस्तेमाल करते हैं टू डिफ्लेट, समझ रहे हैं क्या होता है, टू डिफ्लेट, क्या करने के लिए, डिफ्लेट करने के लिए, डिफ्लेट मतलब क्या होता है, डिनाई करने के लिए, इनकार करने के लिए। मान लीजिए the would be gallantry of Juan's father, ठीक है, जो बहादुरी है होने वाली किसी जुअन के फादर की, उसको इनकार करने के लिए, डिनाई करने के लिए, हटाने के लिए क्या करते हैं, एंटी क्लाइमेक्स का इस्तेमाल करते हैं। और कैसे देखिए, a better cavalier never mounted horse, एक जो बेहतर कैवेलियर है, ठीक है, वो कभी घोड़े पर सवार नहीं होता है। Better cavalier never mounted horse, ठीक है, और बीइंग माउंटेड, और अगर वो क्या हुआ, माउंटेड में सवार हो गया, पहले तो वो सवार होगा नहीं, और अगर गलती से सवार हो जाता है, एवर गॉट डाउन, तो वो कभी नीचे नहीं उतरेगा। मजाक उड़ा रहे हैं कि एक जो कैवेलियर होगा बेहतर, वो कभी भी क्या होता है, घोड़े पर सवार नहीं होता है, और सवार हो भी गया तो वो कभी घोड़े पर से उतरता नहीं है। ठीक है, तो ये आप देख रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ पर एंटी क्लाइमेक्स का इस्तेमाल किया गया है। आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे, मिलते हैं अपने अगली क्लास में कुछ नए टर्म्स के साथ में। Thank you so much for watching, have a good day.